हेलो दोस्तों, एवरी एनिग्मा में आपका फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ के बारे में बताएंगे। ये खबर है कोरोना वायरस की, जो पूरी दुनिया में धीरे धीरे फैल रहा है और इसका कोई इलाज भी नहीं है। अब तक चौदह हज़ार पाँच सौ केसेस सामने आए हैं और तीन सौ जानें जा चुकी है। इस वीडियो के एडिट होने तक और आपके देखने तक ये नंबर और बढ़ गया होगा। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं इस वायरस के बारे में। आज की इस वीडियो से आपको पांच चीज़ें पता चलेगी। सबसे पहली, क्या है ये वायरस, कहाँ से आया है ये वायरस, क्या है इसके Symptoms और क्या prevention की जा सकती है, और फाइनली क्या इसका treatment है। दिसंबर के एंड में china ने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को एक वायरस के बारे में बताया जो निमोनिया जैसी बीमारी कर रहा था china के wuhan शहर में, और ये तेज़ी से उधर फैलने लगा और पता चल गया कि ये कोरोना वायरस है। कोरोना वायरस जानवरों में कॉमन है, लेकिन अब ये इतना इवॉल्व हो गया है कि इंसानों पर भी असर कर रहा है। कोरोना वायरस कोई एक स्पेसिफिक वायरस नहीं है, इसके अंडर काफ़ी वायरस आते हैं। जैसे दो हज़ार दो में कोरोना वायरस ने सार्स की बीमारी फैलाई थी और दो हज़ार बारह में मर्स की। ये वायरस एग्जैक्टली कहाँ से आया, इसका सटीक जवाब अभी तक नहीं मिला, लेकिन ये wuhan की इलीगल एनिमल मार्केट से आया है। रिसर्च अभी भी जारी है और साइंटिस्ट के अनुसार ये सांप से फैलना शुरू हुआ या तो चमगादड़ से, क्योंकि इस वायरस का जेनेटिक कोड चमगादड़ में मिलने वाला कोरोना वायरस से छियानवे परसेंट मैच होता है। अब जानते हैं कि कितना खतरनाक है ये वायरस। सिंपल भाषा में बताएं तो किसी को भी नहीं पता। ये वायरस इतना जानलेवा नहीं है, लेकिन काफ़ी जल्दी और आसानी से फैलता है। कुछ परसेंट लोग ही मृत्यु के शिकार होते हैं, लेकिन अगर कोई बीमारी करोड़ों लोगों में फैलेगी और इस केस में दो तीन परसेंट लोग मृत्यु के शिकार होंगे, तो उस हिसाब से एक करोड़ लोग इस वायरस के संपर्क में आएंगे तो दो से तीन लाख लोगों की मौत निश्चित है, जो कि एक अच्छी बात बिल्कुल नहीं है। बीस परसेंट केस काफ़ी सीवियर हैं, लेकिन अभी कोई आइडिया नहीं कि हल्के केस कब खतरनाक बन जाएं। ये virus directly person to person फैलता है। खांसी या छींकने से, डायरेक्ट बॉडी कांटेक्ट और ऑब्जेक्ट से कांटेक्ट, एक व्यक्ति दूसरे को इन्फेक्ट कर देगा, फिर वो दूसरा तीसरे को, ऐसे करते करते ये फैल जाता है। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग एक व्यक्ति दो से तीन लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है। हार्ट पेशेंट्स, डायबिटीज़ जैसे लोगों को ज़्यादा रिस्क है और इसके Symptoms हैं बुखार होना, खांसी या गला खराब, नाक बहना, सांस चढ़ना और वही लक्षण जो आम बीमारियों में दिखते हैं। सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि इसके लक्षण दिखने से पहले ही ये फैलना शुरू हो जाता है और कई रिपोर्ट्स तो ऐसी आई हैं कि जिनमें लोगों को लक्षण दिखे ही नहीं और अचानक से वो बेहोश हो गए। अब हम बताते हैं कि आप अपने आप को इस वायरस से कैसे बचा सकते हैं। सबसे पहले अपने हाथ मुंह धोते रहिए, गर्म पानी पिएं, ठंड लगने से बचें, मास्क पहनें और बीमार लोगों से दूर रहें। खांसी आने पर मुंह को कवर कर लें। भारत में इतनी सावधानी काफ़ी है, लेकिन अगर आपका china जाने का कोई प्लान है तो वो कैंसिल कर दें। china से आ रही सारी फ्लाइट्स के पैसेंजर का चेकअप हो रहा है। india में भी कोरोना वायरस का एक केस सामने आया है केरला से। पेशेंट को निगरानी में रखा हुआ है, लोगों से दूर, ताकि ये बीमारी और ना फैले। इस वायरस का अब तक कोई इलाज नहीं मिल पाया, लेकिन कुछ लोग अपने आप ठीक होते दिखे हैं। साइंटिस्ट इसका क्योर ढूंढने में काफ़ी कड़ी मेहनत कर रहे हैं और china भी पूरी कोशिश कर रहा है कि ये ना फैले। तो दोस्तों, आपका क्या विचार है कोरोना वायरस पर? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें और आशा है कि ये समस्या जल्द से जल्द ठीक हो जाए।